हेलो दोस्तों, Mithila Zone में आप सभी का स्वागत है। क्या सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन परिचालन को लेकर आने वाली है देरी? आइए बात करते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन को लेकर एक अच्छी खबर और एक बुरी खबर वो जो है बताने वाला हूं। तो पूरा वीडियो को आप सभी लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो ऐसी और वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप सभी हमारे वीडियोस को कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने आप सभी को एक वीडियो बना के बताया था कि सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है नारायणपुर मुरली हॉल्ट के पास जो है एक ब्रिज जो है वो पूर्ण रूप से जो है डैमेज हो चुका है, जिस वजह से जो है यहाँ पर ट्रेन की रफ्तार जो है काफ़ी धीमी हो जाती है। यहाँ पर जो है जब ट्रेन आती है तो ट्रेन की रफ्तार जो है करीब 10 किलोमीटर पर आवर स्पीड हो जाती है, जिससे कि मतलब यात्री जो है इस ट्रेन से जो है आराम से उतर सकते हैं, चढ़ सकते हैं, इतनी कम रफ्तार हो जाती है। ये पुल संख्या तेरह है जो आप सभी वीडियो के माध्यम से अभी देख रहे हो। यहाँ पर जो है अभी पुल का निर्माण किया जा रहा है। अब दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी को अपने पिछले वीडियो में बताया था कि कहीं ना कहीं ये पुल जो है आने वाले समय में जो है सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन को लेकर एक बाधा बना देगा। तो देखिए, जैसा कि आप सभी देख सकते हो, ये न्यूज़पेपर्स में जो है इसका भी आर्टिकल छप चुका है कि अब जो है सही में सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन ट्रेन परिचालन में देरी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है काफ़ी सारे ऐसे पुल है। सरायगढ़ से लेकर Pratapganj के बीच में करीब जो है छः ऐसे पुल है जो है डैमेज है और इनके जो है अब ठीक होने के बाद ही जो है सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। यानी कि आप सभी समझ सकते हो कि ये कितना बड़ा जो है एक दुर्भाग्य है इस रेल लाइन के लिए, ये एक बुरी खबर है कि यहाँ पर जो है ट्रेन परिचालन में और देरी हो सकती है। यहाँ के अधिकारियों को कहीं ना कहीं इस बात का डर जरूर होगा कि अचानक से अगर सहरसा से फारबिसगंज और दरभंगा से फारबिसगंज रेल लाइन की ट्रेन परिचालन को चालू कर दिया गया तो यहाँ का जो है ये पुल क्षतिग्रस्त हो जाएगा और यहाँ का हाल जो है 2008 की तरह हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पहले सभी पुल टूट गए थे और यहाँ का जो है हाल ट्रेन परिचालन जो है पूर्ण रूप से क्षतिग्रस्त हो गया था। तो दोस्तों, ये था कुछ अपडेट इस प्रकार का। ये एक बुरा खबर हो गया है हमारे सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है ट्रेन परिचालन को लेकर। आइए बात करते हैं कुछ अच्छा खबर के बारे में, जो मैंने आपसे बताया कि एक बुरा खबर दूंगा, एक अच्छा खबर दूंगा। तो अब जानते हैं कि वो अच्छा खबर क्या है। दोस्तों, जैसा कि आपसे पता होगा कि अभी जो है इस रेल लाइन पर जो है ज़्यादा ट्रेनें नहीं चल सकती है, यानी कि जो मेल ट्रेनें हैं, जो एक्सप्रेस ट्रेनें हैं, उनका परिचालन तो अभी इस, इस रेल लाइन पर नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर जो है काफ़ी सारे पुल डैमेज है और अगर जो है एक साथ ज़्यादा ट्रेनों को चलाया जाए तो ये पुल टूट जाएंगे और रेल लाइन जो है क्षतिग्रस्त हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, जो ट्रेन अभी जो है बहुत कम ट्रेन चलती है, हमें पता है कि पूरे दिन में जो है सिर्फ एक ही ट्रेन आती है जो कि सहरसा से लेकर ललितग्राम तक जाती है। तो उसको अगर फारबिसगंज तक एक्सटेंड कर दिया जाए तो उस चीज़ में जो है कोई भी दिक्कत नहीं होगी। कम से कम यात्रियों को जो है दिन में एक बार जो है फारबिसगंज से सहरसा और सहरसा से फारबिसगंज का जो है ट्रेन मिलेगा। तो अब जो है हमें आवाज़ उठाना है इस चीज़ को लेकर कि जो ललितग्राम तक ट्रेन जाती है उसको जो है कम से कम फारबिसगंज तक एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि आगे का काम जो है पूर्ण रूप से संपूर्ण है। ललितग्राम के आगे नरपतगंज फारबिसगंज तक सीआरएस स्पीड ट्रायल सब कुछ हो चुका है और वहाँ पर जो है इस प्रकार के कुछ पुल भी नहीं है जो पुल डैमेज है। वहाँ का सीआरएस कुछ दिनों पहले हुआ था, यानी कि अभी तीन महीने होने वाले हैं उस सीआरएस को।
तो वहाँ पर जो है ट्रेन को अगर एक्सटेंड कर दिया जाए तो लोगों को सुविधा भी हो जाएगा और ये पुल भी जो है तब तक बनकर तैयार हो जाएंगे। लेकिन उसके बीच में जो है सहरसा से फारबिसगंज ट्रेन का परिचालन भी हो जाएगा अगर ट्रेन को एक्सटेंड कर दिया जाए। तो दोस्तों ऐसा था कुछ आज का अपडेट। मैंने आप सभी को पिछले कुछ वीडियो में ही बता दिया था इसका अपडेट, लेकिन आज जो है फिर से इस बारे में वीडियो बनाना पड़ रहा है क्योंकि जैसा आपसे देख सकते हो कि न्यूज़पेपर में भी ये आर्टिकल छप चुके हैं इसको लेकर कि अब जो है ये पुल क्षतिग्रस्त होने की वजह से सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है कुछ देरी होने वाला है। ये पुल जो है दोस्तों, एक पुल है नारायणपुर मुरली के पास, एक पुल है Raghopur के पास, फिर जो है एक पुल है ललितग्राम से थोड़ा पहले। तो इस प्रकार के काफ़ी सारे पुल है जो मतलब करीब छः जो है पुल है ऐसे जो डैमेज है थोड़े से, और उनकी जो है मरम्मत करने के बाद, उनकी कंस्ट्रक्शन करने के बाद जो है ट्रेन को चलाया जाएगा। लेकिन अभी तो बात करें जो डेमू ट्रेन है वो तो चल सकती है बहुत आराम से। तो हमें आवाज़ उठाना है कि डेमू ट्रेन को जो है सहरसा से लेकर फारबिसगंज तक एक्सटेंड किया जाए। तो दोस्तों मैं आप सभी से मिलता हूं बहुत जल्द एक नई वीडियो पे एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए ऐसे ही और अपडेट्स के साथ हमारे चैनल के साथ बने रहे, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ बहुत जल्द नई वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।